जय माता की। Welcome your channel magical moms diary और आज का टॉपिक है कि बेबी बॉय की सुसु यानी private part को कैसे साफ़ करें। क्योंकि बेबी के जो private part होता है, अगर हम उसको रेगुलरली साफ़ नहीं करेंगे तो उसमें इन्फेक्शन रह जाता है, गंदगी रह जाती है, जिससे बेबी बॉय के जो सुसु के पार्ट है वो दर्द होने लगता है, पस आने लगता है। क्योंकि गर्मियों में तो बहुत ही प्रॉब्लम होती है, तो हमें बहुत ही ज़रूरी है कि बेबी बॉय के private part को रेगुलरली साफ़ करना चाहिए। नहलाते समय तो खासकर पानी के जो छींटे होते वो मारने ही चाहिए। और मैं और भी चीज़ें बना बताऊंगी, उसके पहले मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें, वीडियो को लास्ट तक देखें कि क्या बात बताने जा रही हूँ मैं। और अगर मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन की बटन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल स्क्रीन में आ जाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया कि अगर आपके बेबी बॉय की सुसु गंदी है, इन्फेक्शन है, तो आपके बेबी बॉय को सुसु करने में प्रॉब्लम होगी, बहुत पेन होगा, बच्चा आपका रोएगा, दर्द होगा। तो आपको रेगुलरली नहाने के समय में अपने बेबी बॉय की सुसु को साफ करना है। अगर छोटा बेबी है तो आपको एक साफ अपने हाथों को वॉश कर लें अच्छे से, नहीं पानी है आप अगर कहीं आसपास तो आप सैनिटाइज कर लें, उसके बाद में साफ कॉटन से बेबी बॉय की सुसु को साफ कर सकते हैं। आप चाहे तो हल्के गुनगुने पानी से भिगो के बेबी बॉय की सुसु साफ कर सकते हैं, या आप सरसों के तेल में कॉटन को डिप डिप करके फिर उसके जो स्किन है उसको थोड़ा सा नीचे करके आप बेबी बॉय की स्किन को साफ कर सकते हैं। तो आपको मतलब पर डे बेबी बॉय की स्किन को जो सुसु की है स्किन को नीचे करके उसको साफ करना है, जिससे कि उसमें कोई भी गंदगी या मतलब इन्फेक्शन ना हो। दूसरी बात यह है कि आप ना बेबी बॉय को जब नहलाने जाते हैं तो आप ना पानी की जो एक धार भी उनकी सुसु की जो है हल्का सा नीचे करके सुसु के उसमें एक धार डाल सकते हैं, जिससे कि उसकी जो गंदगी है वो भी निकल जाएगी। ऐसा करने से आपकी बेबी बॉय की एक तो सुसु की जो जगह है वो भी हल्की हल्की खुलने लगेगी और दूसरे की कभी उनकी प्रॉब्लम नहीं होगी गंदगी की या इन्फेक्शन की या कोई भी पस वगैरह जैसे आने की, क्योंकि आप रेगुलर अपने बेबी बॉय की सुसु को साफ कर रहे हैं। तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, और अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिले, मैं मोटिवेट हूँ और अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए लाती रहूँ। आपको और भी कोई जानकारी चाहिए तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उस टॉपिक पे भी वीडियो बना दूँगी। जय माता की।